JEE Advanced 2023 4 जून 2023 को करवाया जाएगा। इस बार से 75 परसेंट वाला रूल फिर से लागू कर दिया गया है। तो इसका प्रभाव क्या होगा? ये 75 परसेंट कैलकुलेट कैसे किया जाएगा, यानी किन सब्जेक्ट्स के मार्क्स कंसीडर होंगे? जो स्टूडेंट्स 2023 में इम्प्रूवमेंट एग्जाम देने वाले हैं उन पर कौन सा रूल अप्लाई करेगा? ऐसे तमाम सवाल हैं जिनके जवाब आज मैं आपको देने वाला हूं। अगर इस वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई सवाल रह जाए तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram Channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारे Telegram Channel और Instagram आईडी दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि JEE Advanced एग्जाम देने के लिए Eligibility Criteria क्या है। अगर आप JEE Advanced के जरिए IITs में Admission लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको JEE Main देना होगा। ये एग्ज़ाम हर साल नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा करवाया जाता है। JEE Main में आपको टॉप टू लाख फिफ्टी थाउजेंड में अपना रैंक सिक्योर करना होगा। After implementing reservation scheme top two lakh fifty thousand में कैटेगरी वाइज कितने स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाएंगे, इसका डिटेल आप स्क्रीन पर दिखाए गए चार्ट से ले सकते हैं। Age limit की बात करें तो आपका डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे यानी 1998 के बाद का होना चाहिए। एस सी, एस टी और दिव्यांगों के लिए पाँच साल की एज रिलैक्सेशन है। JEE Advanced कोई कैंडिडेट केवल दो बार ही अटेम्प्ट कर सकता है। इन दो अटेम्प्ट्स में एक भी साल का गैप नहीं होना चाहिए, यानी ये दोनों अटेम्प्ट्स आपको दो साल में करने होते हैं। JEE Advanced 2023 में केवल वही छात्र भाग ले सकते हैं जिन्होंने या तो क्लास ट्वेल्थ Board Exam 2022 में दिया हो या 2023 में देने वाले हो, यानी 2021 या उससे पहले जिन्होंने बोर्ड दिया है वो इस एग्ज़ाम में सम्मिलित नहीं हो सकते। हाँ, जिनका 2021 में रिजल्ट 25 अक्टूबर 2021 के बाद डिक्लेयर किया गया था वो इस एग्ज़ाम में अपीयर होने के लिए योग्य हैं। जिन कैंडिडेट्स ने एक बार IITs में Admission ले लिया है वे इस एग्ज़ाम में दोबारा अपीयर नहीं हो सकते। अब हम बात करते हैं 75% वाले रूल पर, जिसे 2023 से फिर से लागू कर दिया गया है। अगर आप IITs में JEE Advanced के जरिए Admission लेना चाहते हैं तो क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स आपके कंपलसरी सब्जेक्ट्स होने चाहिए और आपको 75% Aggregate Marks सिक्योर करना होगा, या फिर आपको अपने बोर्ड के कैटेगरी वाइज टॉप 20 परसेंटाइल में आना होगा। एस सी, एस टी और दिव्यांग कैंडिडेट को ट्वेल्थ में केवल 65% मार्क्स लाने होंगे। It should be noted here कि अगर आपके 75% मार्क्स नहीं हैं परंतु आप अपने बोर्ड के कैटेगरी वाइज टॉप 20 परसेंटाइल में आते हैं तब भी आप JEE Advanced दे सकते हैं। अब हो सकता है कि 2022 के Board Exam में आपके 75% मार्क्स ना आए हों, तो आप 2023 में एक या अधिक विषय में इम्प्रूवमेंट एग्जाम देकर इस क्राइटेरिया को फुलफिल कर सकते हैं।
यानी इंप्रूवमेंट एग्जाम देने वाले छात्र भी बिना किसी बाधा के JEE Advanced एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं। अब सवाल उठता है कि किन सब्जेक्ट्स के मार्क्स कंसीडर किए जाएंगे Aggregate Marks जोड़ने में या फिर 20 परसेंटाइल क्राइटेरियन को फुलफिल करने में। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप सभी ध्यान देना, 75% Aggregate Marks के लिए पांच विषय के मार्क्स कंसीडर होंगे। आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के मार्क्स तो जोड़े ही जाएंगे, इसके अलावा एक लैंग्वेज पेपर का मार्क्स कंसीडर किया जाएगा और इन चार के अलावा जिस सब्जेक्ट में आपके मार्क्स सबसे ज़्यादा होंगे उसके मार्क्स भी पांचवें विषय के तौर पर ऐड किया जाएगा। अगर किसी ने दो लैंग्वेज पेपर ले रखा है तो जिस लैंग्वेज पेपर में ज़्यादा मार्क्स होंगे केवल उसी का मार्क्स कंसीडर किया जाएगा। यानी 75% क्राइटेरिया में केवल एक लैंग्वेज पेपर का मार्क्स ऐड होगा। जो छात्र 2023 में इंप्रूवमेंट एग्जाम देने वाले हैं, मान लो आप फिजिक्स और मैथमेटिक्स में इंप्रूवमेंट एग्जाम देने वाले हो, फिजिक्स में आपका मार्क्स बढ़ जाता है इंप्रूवमेंट के बाद और मैथमेटिक्स में घट जाता है। इस कंडीशन में फिजिक्स के मार्क्स तो आपके इस साल वाले कंसीडर होंगे क्योंकि इंप्रूवमेंट के बाद आपने अपने मार्क्स को इंक्रीज किया है, लेकिन मैथमेटिक्स के मार्क्स आपके लास्ट ईयर वाले ही रहेंगे क्योंकि लास्ट ईयर आपने इस साल के मुकाबले ज़्यादा मार्क्स हासिल किए थे। इन नटसेल मैं कहना यही चाहता हूं कि 75% क्राइटेरिया को फुलफिल करने के लिए आपके पांच वही सब्जेक्ट कंसीडर किए जाएंगे जिसमें आपने सबसे ज़्यादा मार्क्स सिक्योर किया है। आई होप 75% क्राइटेरिया को लेकर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। लेकिन अगर अभी आपके मन में कोई सवाल हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram Channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।